Hello all, welcome to Railwiki YouTube channel. बहुत सारे लोगों ने क्वेश्चन पूछा कि ट्रेन में जो लाइटनिंग की, फैन की या जो सॉकेट लगे होते हैं या जो एसी चलता है उसके लिए Electricity कहाँ से आता है और कैसे आता है। तो आज हम लोग इसी सब्जेक्ट पे बात करने वाले हैं। ये टॉपिक काफ़ी इंटरेस्टिंग है और आपकी नॉलेज जो है इससे काफ़ी बढ़ने वाली है। तो चलिए हम बात करते हैं। अभी तक जो है ट्रेन में, Indian Railways में जो Electricity जनरेट करने की और Electricity फीड करने की जो सिस्टम है वो बेसिकली तीन तरह का सिस्टम है। पहला आपका self generation यानी कि एसजी सिस्टम, दूसरा EOG यानी कि एंड ऑन जनरेशन सिस्टम और तीसरा होता है HOG यानी कि हेड ऑन जनरेशन सिस्टम। तो हम एक एक करके देखते हैं कि ये तीनों सिस्टम है क्या। एसजी सिस्टम यानी कि self generation सिस्टम, यानी कि जब ट्रेन चलती है तो उससे जो Electricity जनरेट होती है, जो डायनेमो के थ्रू जो Electricity जनरेट होती है और उससे बैटरी चार्ज होता है और वही बैटरी आपकी Electricity को फीड करती है, Electricity रिक्वायरमेंट को फीड करती है, जिससे तमाम सारी इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस चलती हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि जैसे जैसे ट्रेन में एसी कोचों का डिमांड बढ़ते गया, वैसे वैसे जो self generation सिस्टम है उससे फीड करना काफ़ी डिफिकल्ट होता गया। तो इस चीज़ को ओवरकम करने के लिए, इस चीज़ को जो है पार पाने के लिए एंड ऑन जनरेशन सिस्टम ईजाद किया गया। एंड ऑन जनरेशन सिस्टम में ये होता है कि एक ट्रेन के दोनों एंड में एक एक कोच लगा होता है और उस कोच में जो है डीजल फ्यूल्ड जो पावर सिस्टम होता है वो चीज़ उसमें हाउस किया जाता है, उसमें डिजाइन किया जाता है और उससे जो Electricity जनरेट होता है उसको पूरे ट्रेन में डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है। इस सिस्टम को कहा जाता है एंड ऑन जनरेशन, क्योंकि इसमें एक ट्रेन के दोनों एंड में जो है एक एक कोच लगा होता है जिसमें ये सिस्टम लगाई जाती है। ये आप देखे होंगे कि राजधानी, दुरंतो, शताब्दी जैसे ट्रेनों में लगा होता है और बेसिकली एक जनरेटर होता है जो कि डीजल से चलता है और ये उस ट्रेन की पावर रिक्वायरमेंट को फुलफिल करता है। इसमें बहुत सारी खामियां थी, जैसे कि ये आप जानते हैं कि डीजल से चलता है तो ये क्लीन एनर्जी हो नहीं सकता, यानी कि इसमें कार्बन का इमिशन होता है, इसलिए ये पॉल्यूटेड इसको माना जाता है। साथ ही साथ डीजल का कॉस्ट इतना ज़्यादा होता है कि इसका पर किलोमीटर जो कॉस्ट निकल कर आता है वो काफ़ी ज़्यादा हो जाता है, इसलिए इस सिस्टम में भी कुछ खामियां थी और इसी को इम्प्रूव करते हुए आगे लाया गया HOG सिस्टम यानी कि हेड ऑन जनरेशन सिस्टम।
जैसा कि आप जानते हैं कि Indian Railway जो है इलेक्ट्रिफिकेशन का कार्य काफ़ी तेज़ी से हो रहा है। तो जब ट्रेनें Electricity से चल रही हैं तो क्यों ना हम उन्हीं Electricity से, उन्हीं इलेक्ट्रिक एनर्जी को ट्रेन में ड्रॉ करें और उसको जो है एक नॉर्मल वोल्टेज पे कन्वर्ट करके हम अपने इलेक्ट्रिक अप्लायंसेस को चलाएँ। तो इसी कॉन्सेप्ट पे आया आपका HOG, जिसका मतलब होता है head on generation. Head on generation का मतलब होता है कि जो पावर सप्लाई लिया जाता है वो लिया जाता है जो ओवरहेड इक्विपमेंट लगे होते हैं, यानी कि जो पच्चीस के वी ए बोल्ट का जो ऊपर सिस्टम लगा होता है उससे जो है पावर को ये ड्रॉ करता है। जो लोकोमोटिव में जो पेंटोग्राफ लगा होता है वो पावर को ड्रॉ करता है और ड्रॉ करके वो जो लोकोमोटिव के ट्रैक्शन ट्रांसफार्मर है उसको सप्लाई देता है और वहाँ से उस एनर्जी को कन्वर्ट किया जाता है जिससे कि इलेक्ट्रिक अप्लायंसेस में फीड किया जा सके और ऐसे जो है ये HOG सिस्टम काम करता है। तो HOG सिस्टम जो है आपका जो self generation और एंड ऑन जनरेशन से काफ़ी बेहतर है और इसकी जो एनर्जी एफिशिएंसी है और जो इकोनॉमिकली इसकी वायबिलिटी है वो self generation और एंड ऑन जनरेशन से कहीं ज़्यादा है। साथ ही साथ यह एक क्लीन एनर्जी है जिससे कि कार्बन का इमिशन भी कम होता है और हमारा एनवायरनमेंट भी कम पॉल्यूट होता है। तो ये तीनों सिस्टम का डिस्क्रिप्शन रहा, self generation, end on generation and head on generation. तो ये टॉपिक आपको कैसा लगा, इसमें अगर किसी तरह का कोई डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में लिखकर ज़रूर पूछें और उसका उत्तर आपको मिलेगा। Thank you.